मध्यप्रदेश में जिन मंत्रियों पर कथित तौर पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, उनमें पूर्व नेता प्रतिपक्ष और सबसे वरिष्ठ मंत्रियों में से एक गौरीशंकर शेजवार भी शामिल हो गए हैं। उन पर आरोप लगा है कि सरकारी खर्च पर अपने रिश्तेदारों को कर्नाटक घुमाने का। मामले में शिकायत मिलने के बाद लोकायुक्त ने जाँच शुरू कर दी है। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं मेरे सहयोगी अनुराग द्वारी।
सात दफे विधायक, पूर्व में नेता प्रतिपक्ष, वर्तमान में वन और आंकड़ों के मंत्री डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार आंकड़ों के ही फेर में फंस गए हैं। इन पर आरोप लगा है पिछले साल 11 से 15 फरवरी तक एमपी इको टूरिज्म बोर्ड के खर्चे पर कर्नाटक की यात्रा के दौरान अपनी पत्नी और रिश्तेदार को घुमाने का आरोप है कि बोर्ड के सीईओ विनय वर्मन ने सारे नियम ताक पर रखकर यात्रा का पूरा भुगतान इको टूरिज्म बोर्ड से करा दिया। मामला सामने आने के बाद दो लाख के खर्च से तिरसठ हजार आठ सौ चौरासी रुपए छब्बीस अप्रैल 2016 को बोर्ड में जमा करा दिए गए। मंत्री जी को लगता है इसमें कोई अनियमितता नहीं है, लेकिन आरटीआई कार्यकर्ता पूछ रहे हैं मंत्री जी गलत नहीं थे तो भुगतान क्यों किया।
जिनको सरकारी पात्रता थी उनका सरकारी खर्च से गए थे, वो जिन्हें पात्रता नहीं थी वो निजी खर्च से गए थे। फिर मेरे तरफ से निजी जो लोग थे उनका भुगतान किया गया है और विधिवत इसका जो रेगुलर ऑडिट होता है उसमें कहीं कोई आक्षेप नहीं है और मैं समझता हूँ कोई इसमें कोई अनियमितता नहीं है और ना तो इसमें कहीं कोई हमारी इंटेंशन था और ना कहीं ऐसा कुछ हुआ है। एक एजेंसी है वो, और यदि उनके पास कोई कंप्लेंट आएगी तो उनकी एक प्रक्रिया है, तो इसमें कोई बुरा नहीं मानता मैं इसको।
जब मंत्री जी सही थे तो उन्होंने पैसा कैसे वापस किया, और यदि उनको इस बात पे यदि कोई गलती थी तो उन्होंने क्या सरकार को सूचित किया था और उन्होंने पैसा जो वापस किया उसका आकलन कैसे किया। मंत्री की जो वाइफ थी और जो उनकी सिस्टर इन लॉ थी वो सब दोषी हैं, उनके विरुद्ध कार्रवाई होनी चाहिए। भ्रष्टाचार का ये बहुत गंभीर मामला है।
कांग्रेस ने मामला सामने आने के बाद सीधे शेजवार का इस्तीफा मांगा है।
कई लोगों के लोकायुक्त के जो प्रकरण है उनको रोक रखें और जिस प्रकार की घटना वापस है, इतने वरिष्ठ मंत्री जिनको सारा नॉलेज है, जानबूझ के अपने आप को ये करवाते हैं और अपने परिवार का खर्चा उठवाते हैं, ऐसे मंत्री के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए और इनके उससे इस्तीफा लिया जाना चाहिए।
मामले में लोकायुक्त ने सरकार से 16 जनवरी तक मंत्री और उनके परिवार की कर्नाटक यात्रा से जुड़े सारे दस्तावेज मांगे हैं। नए साल में शिवराज सरकार के विस्तार की सुगबुगाहट तेज है। ऐसे में देखना होगा कि नरोत्तम मिश्रा, सूर्य प्रकाश मीणा, ओम प्रकाश धुर्वे या डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार जैसे नेता जिन पर कथित तौर पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, क्या वो अपनी कुर्सी बचा पाते हैं? भोपाल से कैमरा पर्सन रिजवान खान के साथ अनुराग द्वारी, NDTV India.